नमस्कार, मैं सुनील वर्मा आपका स्वागत करता हूं Result Mitra के प्लेटफॉर्म पर। आप सभी को गुड मॉर्निंग, आप सभी को very very good morning. Please मुझे एक बार बता दीजिए, क्या मेरी आवाज़ आप तक पहुंच पा रही है? Good morning, good morning, good morning. कैसे हैं आप लोग? कैसे हैं आप लोग? कैसे हैं आप लोग? कैसे हैं आप लोग? ऑल क्लियर? अच्छे हैं? Good morning, good morning, good morning. Okay, good morning. मैं भी ठीक हो रहा हूं, मैं भी ठीक हो रहा हूं। ईश्वर चा-, ईश्वर की कृपा रही तो एक दो दिनों में बिल्कुल चंगा, पहले की तरह बिल्कुल चंगे हो जाएंगे। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। मैं भी ठीक हो रहा हूँ। ओके, चलिए सेशन को एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए। सेशन को एक बार लाइक और शेयर कर लीजिए, ठीक है। आज का हमारा जो टॉपिक है वह है Oceanology से जुड़ा हुआ टॉपिक Coral Reefs। अ, इस टॉपिक को हम लोग Oceanology अर्थात समुद्र विज्ञान और समुद्र भूगोल में भी पढ़ते हैं। इसके अलावा आप इसको एनवायरनमेंट इकोलॉजी में भी पढ़ते हैं। तो दोनों ही पॉइंट ऑफ व्यू से टॉपिक काफ़ी, अ, इंटरेस्टिंग है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो हमारा जो प्रयास होगा वो यह होगा कि हम दोनों ही डायमेंशन को यहाँ पर कवर करें। इसका मतलब यह है कि हम एनवायरनमेंट इकोलॉजी में भी पढ़ेंगे इसको, लेकिन उसका बहुत बड़ा हिस्सा आज हम इसी क्लास में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। अप्रोच ये है कि जो कंटेंट आप तक पहुंचे वह पूरी तरह से अच्छे तरीके से पहुंचे, इसलिए हमारा जो डिस्कशन होगा वह उसमें हम थोड़ा सा गहराई में उतरने का प्रयास करेंगे, है ना। गहराई में उतरना है इसलिए हमने बता दिया, क्योंकि कुछ लोग लगता है कि सर इतना क्यों पढ़ाते हो, है ना। इसलिए पढ़ाते हैं बच्चे क्योंकि हमें चिंता है आपकी, आपके सिलेक्शन की, आपके रिजल्ट की, ठीक है। ओके, अ, कुमारी नीलू जी कहते हैं सर आपसे ज्योग्राफी पढ़ने के बाद मन करता है कि ज्योग्राफी ऑप्शनल ले लें। नहीं, ऐसा नहीं है। पहले उन अन्य विषयों को पढ़ो, और जब अन्य विषयों को पढ़ने के बाद आपको यह कॉन्फिडेंस आ जाए कि हाँ हम सबसे बेहतर तरीके से ज्योग्राफी ही डील कर सकते हैं, तब आप लेना। लेकिन अभी अन्य विषयों को भी पढ़िए। 5 अगस्त से पॉलिटी की क्लास स्टार्ट हो रही है, ये आपको पता है। और आज जो है एक क्लास होने वाली है, अ, जो फिजिकल ज्योग्राफी का ये बुक है क्लास इलेवेंथ की एनसीईआरटी, जिसका टाइटल है भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत। आप किसी भी टॉपर से जब सुनते हैं तो वो बताते हैं कि भैया यह यह वाली एनसीईआरटी आपको जरूर पढ़ना है। तो उस एनसीईआरटी की आज क्लास होगी, मैराथन क्लास होगी। तो उस एनसीईआरटी को फिनिश करके हमारा ज्योग्राफी से हम लोग हाथ जोड़ लेंगे कि भैया कंप्लीट हो गया, और फिर हम जो है पूरी तरह से पॉलिटी और इन्वायरमेंट इकोलॉजी के सेगमेंट पर काम करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग आ, अपना जो टॉपिक है Coral Reef, इसको स्टार्ट करते हैं। सेशन को आप सब लोग लाइक और शेयर कर लीजिएगा। ठीक है, Coral Reef, जैसे अगर मुझसे कोई पूछे कि दुनिया में आप एक इस समय कहाँ पर जाना पसंद करेंगे, मतलब आपके पास घूमने की खूब चॉइस हो और आप कहाँ जाना पसंद करेंगे, तो मैं बोलूँगा कि मुझे Coral Reef वाला जो क्षेत्र है ना वह दिखा दो। क्योंकि आप जब Coral Reef वाले क्षेत्र में जाओगे तो आपको ये क्या लग रहा है, ये क्या लग रहा है, ये क्या है, मछलियाँ नहीं है, मछलियाँ भी हैं इसमें, मछलियाँ भी हैं, लेकिन इसमें ना एक छोटे सी जगह पर हजारों प्रकार के जो है कि जीव मिलते हैं। हजारों क्या, लाखों प्रकार के जीव आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं। ठीक है, ओके, चलिए तो अब इस टॉपिक पर आने से पहले एक थोड़ा सा मैं आपको एक व्यवहारिक एग्जाम्पल देता हूं जिससे इस पूरे टॉपिक पर आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है वो बड़ी शानदार हो जाएगी। आप सब लोगों ने दीमक देखा है? दीमक, दीमक क्या करता है, लकड़ी को खा जाता है, जिस चीज में लग जाता है उसको खा जाता है। दीमक किसी चीज को खाता है उसके साथ एक और काम करता है, और आपने उसको नोट भी किया होगा। दीमक जो भी चीज लकड़ी खाता है तो आप देखते होंगे वह ना एक संरचना बना देता है, एक जो है कि मिट्टी का आवरण बना देता है। और आप में से बहुत से लोग शरारती रहे होंगे तो आप उसको आपने फोड़ा भी होगा। जब आप उसको फोड़ते हैं, उसके खोल को फोड़ते हैं, तो आप देखते हैं उसमें बहुत से दीमक चल रहे होते हैं। देखा ना आपने? तो दीमक क्या करता है, जो खाता है उसको अपने शरीर से बाहर निकालकर एक ऐसी संरचना बनाता है जिसमें वह रहता है। दीमक छोटे से स्थान पर अगर देखेंगे, कोई लकड़ी का दरवाजा है, कहीं पर लकड़ी सड़ और गल रही है, तो छोटे से स्थान पर आपको जो है कि आ, हजारों जो है कि दीमक मिल जाएंगे एक सीमित जगह पर। छोटा जीव है तो छोटी जगह पर सरवाइव कर लेता है, और जो जो भी वो भोजन करता है उसको मिट्टी के रूप में निकालता है, उसका खोल बनाता है, वो उसका आवास होता है। ठीक इसी तरह से समुद्र में जब आप जाएंगे तो इसी प्रकार के सूक्ष्म आकार का एक जीव होता है जिसको बोलते हैं प्रवाल, इंग्लिश में बोलते हैं कोरल। ये क्या करता है, यह भी जो भोजन करता है उस भोजन को निकालकर, अच्छा ये जब भोजन करता है तो इसके शरीर से जो अधिकांश भाग निकलता है उसमें चूने, चूना जो होता है ना, व्हाइट कलर का चूना है ना, हाँ जो पुताई वगैरह आप करते हैं, तो उसके शरीर से, जैसे दीमक क्या कर रहा था, मिट्टी का भाग अपने शरीर से बाहर कर रहा था, ठीक इसी तरह से यह जो कोरल जीव है यह क्या करता है, जो इसके शरीर से पदार्थ निकलते हैं उसमें क्या होता है, चूने का मात्रा ज़्यादा होता है। तो जैसे दीमक क्या करता है, जब बड़ी जगह पर लग जाए तो उसका खूब आवरण बड़ा हो जाता है, खोल बड़ा हो जाता है। इसी तरह से समुद्री क्षेत्र में प्रवाल अपने शरीर से निकाले गए पदार्थ, और चूंकि इसके ये भी मरता है, अगर दीमक ही उसका जीवन कितने साल है, कोई भी ना मारे तो भी कुछ दिन में मर जाता होगा, है ना, पंद्रह बीस दिन पच्चीस दिन जो भी होता होगा उसका जीवन काल। ठीक इसी तरह से प्रवाल भी जब मरता है तो इसके शरीर में भी चूने का अंश ज्यादा होता है। तो चूना प्रवाल ने अपने शरीर से जो पदार्थ निकाले और जब ये मरा तो ये इसका शरीर भी वहीं पर क्या हो जाएगा, रह जाएगा। और इस तरह से वहां पर क्या होता है, एक कठोर संरचना बनती है जिसको बोलते हैं प्रवाल भित्ति। भित्ति का मतलब होता है दीवार। दीवार दरअसल क्या है, एक अगर आप इसको दीवार को समझे तो एक ऐसी चीज जो कठोर है, जो आपको आधार प्रदान करती है। तो समुद्र में जब हम जाएंगे तो समुद्र का जो छिछला समुद्र होता है ना, जो ज्यादा गहरा ना हो, वहां पर जाएंगे तो हमें जो है कि चूने के बने हुए कुछ चट्टाने दिखेंगे। चूने की बनी हुई ये जो चट्टाने हैं ये किसके द्वारा बनाई गई हैं, प्रवाल के द्वारा। किस तरह से, जैसे दीमक क्या कर रहा था, मिट्टी का आवरण बना रहा था, मिट्टी का घर बना रहा था अपने लिए, ठीक उसी तरह से जो प्रवाल है ये भी एक सरफेस का निर्माण करता है जिसको बोलते हैं प्रवाल भित्ति। तो प्रवाल अगर हम समझें तो क्या हुआ, एक सूक्ष्म आकार का जीव जो समुद्री क्षेत्र में, समुद्र के कुछ हिस्सों में पाया जाता है। ये जहां पर रहता है वहां, ये जहां पर रहते हैं एक सीमित क्षेत्र, एक वर्ग किलोमीटर का अगर एरिया ले लें तो यहाँ पर इतने प्रवाल हैं शायद मनुष्यों की संख्या से भी ज्यादा। एक किलोमीटर के एरिया में आपको इतने प्रवाल मिल जाएंगे कि पूरी दुनिया में जितने लोग हैं उससे भी ज्यादा। अब इतने प्रवाल जब एक साथ रहते हैं तो इनके द्वारा बनने वाला जो सरफेस है वह क्या हो जाता है, काफी विशाल हो जाता है। इसी को बोलते हैं प्रवाल भित्ति। अब देखिए, प्रवाल है, एक जीव है, तो क्या अकेला रहेगा? नहीं, इसको भी तो भोजन चाहिए और भोजन के रूप में यह प्रयोग, इसको भोजन चाहिए तो भोजन के लिए यह अपने एक साथी को रखता है। जैसे आप ही हैं, है ना, तो आप अकेले तो नहीं रहेंगे, कहीं बाहर जाते हैं, आपको सरवाइव करना है तो आप दोस्त बना लेते हैं। ठीक इसी तरह से यह क्या करता है, जो है कि एक शैवाल के साथ यह अपना संबंध स्थापित करता है, मतलब उसके साथ ही रहता है। उस शैवाल का नाम है जुक्सन थैलाई। ग्रीन कलर का ये शैवाल, ग्रीन कलर का भी होता है, अन्य कलर का भी होता है। तो शैवाल क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण करता है और प्रकाश संश्लेषण करके अपना शैवाल चूंकि क्या है, वनस्पति के रूप में आता है, वो प्रकाश संश्लेषण करता है। और यह जो कोरल जीव है यह क्या करता है, शैवाल से भोजन प्राप्त करता है और शैवाल जो सॉरी शैवाल से भोजन प्राप्त करता है और प्रवाल क्या करता है, जो सतह बनाता है ना, उस सतह पर शैवाल क्या करता है, टिका रहता है।
तो जुक्सन थैलाई एक शैवाल है जिसके साथ कोरल अर्थात प्रवाल जीव साथ साथ में रहते हैं। प्रवाल क्या करता है, शैवाल को आधार देता है कि भैया चलो तुम इस पर टिके रहना। शैवाल क्या करता है, भोजन निर्माण करता है और इस तरह से शैवाल वाले क्षेत्र में जो है कि कोरल का विकास होता है और एक सीमित क्षेत्र में अरबों की संख्या में प्रवाल पाए जाते हैं। जब प्रवाल है, शैवाल है, तो यहाँ पर अन्य जीव भी आ जाते हैं। मछलियां भी क्या करती हैं, इस प्रकार के शैवाल का भोजन के रूप में, वनस्पति के रूप में अन्य तरह के कीड़े मकोड़े और अन्य जीव विकसित होते हैं। और इस तरह से यहाँ पर एक पूरा एक ऐसा सिस्टम बनता है कि एक सीमित क्षेत्र में करोड़ों जीव आपको देखने को मिलते हैं। जैसे आपसे कोई पूछे कि भैया हम पृथ्वी पर कहाँ जाएं कि हमें ढेर सारे जीव देखने को मिले, तो आपसे कोई कहेगा कि भैया विषुवत रेखीय जो वन क्षेत्र है वहां पर चले जाओ, क्योंकि वहां पर घना जंगल है और वहां पर शाकाहारी जीवों का विकास, घना जंगल है इसका मतलब क्या है, शाकाहारी जीवों के विकास के लिए आइडियल कंडीशन है। शाकाहारी जीव क्या करते हैं, वनस्पति खाते हैं, तो जहां पर वनस्पति ज्यादा वहां पर शाकाहारी जीव ज्यादा, और शाकाहारी जीव जहां ज्यादा होंगे वहां पर मांसाहारी जीवों को भोजन आसानी में से मिलेगा, तो मांसाहारी जीव ज्यादा। ठीक इसी तरह से जब आप प्रवाल वाले क्षेत्र में आएंगे तो यहाँ पर वनस्पतियों में डाइवर्सिटी है, और वनस्पतियों में डाइवर्सिटी है तो वनस्पतियों के ऊपर निर्भर जीवों की डाइवर्सिटी है, और चूंकि यहाँ पर जो जीव होते हैं वो छोटे-छोटे होते हैं तो इस वजह से यहाँ पर प्रजाति विविधता भी ज्यादा मिलेगी और संख्या भी ज्यादा मिलेगी। इसीलिए यह जो प्रवाल भित्तियां हैं इनको समुद्री वर्षा वन बोला जाता है। जैसे विषुवत रेखीय वर्षा वनों में बहुत विशाल जैव विविधता पाई जाती है, इसी तरह से जब आप प्रवाल भित्ति वाले क्षेत्रों में जाएंगे तो आपको एक सीमित क्षेत्र में बहुत विविधता देखने को मिलेगी, और इस विविधता के केंद्र में है प्रवाल और प-, उसके द्वारा बनाई गई भित्ति। तो प्रवाल भित्ति अर्थात प्रवाल अर्थात कोरल के द्वारा बनाया गया एक सरफेस जहां पर प्रवाल भी है, शैवाल भी है, अन्य जीव भी हैं, तो ऐसे ही क्षेत्रों को हम प्रवाल भित्ति क्षेत्र बोलते हैं। क्या ये क्लियर हो पाया? क्या ये क्लियर हो पाया? क्या क्लियर हो पाया? बहुत बच्चों देखो जुकाम है, बुखार है, है ना, तो आवाज थोड़ा सा बहुत खराब लगे ना तो माफ कर देना, है ना, सोच लेना कि कोई बीमार आदमी कितना अच्छा बोल पाएगा, है कि नहीं। हाँ, समझाने में कोई कमी नहीं होगी, ये मेरी गारंटी, समझाने में कोई कमी नहीं होगी। क्लियर है? क्लियर, यहां तक क्लियर? चलो सर पृथ्वी की उत्पत्ति में विकास की क्लास नहीं हुई। प्रभु रुक जाओ, होगी, पृथ्वी की उत्पत्ति भी होगी, विकास भी होगा, रुक जाइए रुक जाइए। ये फिजिकल ज्योग्राफी वाली एनसीईआरटी हम इसीलिए करवा रहे हैं, हमें पता है क्या हुआ क्या नहीं हुआ, वो इसीलिए करवा रहे हैं ताकि पृथ्वी का उत्पत्ति और विकास करवा दें। अभी इस टॉपिक पर आइए, नहीं तो मालूम चला परवालों का विकास भी हो गया, विनाश भी हो गया, और आप अभी पृथ्वी पर टिके हुए हैं। ठीक है भैया, जो लोग पॉलिटी की क्लास में मास्टर बनना चाहते हैं, तो जो पॉलिटी हमने एनसीईआरटी की क्लास करवा दी है, क्लास सिक्स सेवन एट नाइन, कर जाओ कर जाओ। अगर आपको ये ऐसी पॉलिटी चाहिए कि बस मेरे साथ आप क्लास कर लो और फिर देखो अपना परफेक्शन, तो जो जितनी पॉलिटी एनसीईआरटी की क्लासेस हुई है कर जाओ। और अभी एनसीईआरटी और करवाऊंगा मैं, क्लास इलेवेंथ की पॉलिटी की एनसीईआरटी भी करवाऊंगा, क्योंकि उसको नहीं पढ़ा तो लक्ष्मीकांत हजार बार पढ़ लेना, आप मेंस के क्वेश्चन नहीं लिख पाओगे, इतना दावे के साथ कह रहा हूं। एनसीईआरटी बहुत जरूरी, ठीक है ठीक है, चल आगे बढ़े। अब चलिए, हमने समझा दिया है, अब आगे बढ़ जाते हैं। बहुत जुकाम हुआ है बच्चों, एक सेकंड एक सेकंड रुको बच्चे, एक सेकंड। एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए, एक बार सेशन को लाइक और शेयर कर लीजिए, एक सेकंड, ठीक है, ओके। तो प्रवाल क्या होते हैं? यह सूक्ष्म आकार के, अरे एक सेकंड एक सेकंड बच्चों, प्रवाल जो है ये सूक्ष्म आकार के जीव है, सूक्ष्म आकार के समुद्री जीव है ना, समुद्री जीव। गर्म है पानी, चाय के लिए बोल दीजिएगा, ठीक। तो ये सूक्ष्म आकार के समुद्री जीव हैं, और इनको आप समझने के लिए मैं आपको, मैंने जो एग्जाम्पल दिया दीमक याद रखिएगा, ठीक है, दीमक, इसको मैं अलग कर दे रहा हूं, ये मत कह दीजिएगा कि समुद्री दीमक है, ध्यान देना। बहुत से बच्चों को जब मैं समझाने के लिए प्रयास करता हूं तो वो उसी चीज को कॉपी में लिख दें। दीमक का एग्जाम्पल मैंने इसलिए दिया क्योंकि दीमक क्या करता है, जिस तरह से एक आवरण का निर्माण करता है, जिस तरह अपने लिए वो एक खोल का निर्माण करता है, ठीक उसी तरह सूक्ष्म आकार के जो जीव होते हैं ये भी एक सतह का निर्माण करते हैं। तो ये जो जीव होते हैं इनके शरीर में क्या होता है, चूने की मात्रा अधिक होती है, चूने की जो मात्रा है यह अधिक होती है। और चूने की मात्रा अधिक होने के कारण इनके शरीर से जो पदार्थ निकला उससे क्या करेंगे, एक आवरण बनाएंगे। तो यह आवरण इस आवरण से कुछ मिलता जुलता होगा, लेकिन यह जो है उसकी अपेक्षा काफी कठोर होता है। तो यह समुद्री जीव है, इसको मूंगा भी बोलते हैं, हिंदी में मूंगा भी बोला जाता है। यह लाखों करोड़ों की समूह में एक स्थान पर रहते हैं और इनके शरीर में कैल्शियम की प्रचुरता होती है, जिसके कारण इनके शरीर से निकले हुए पदार्थ और जब इनका जीवन समाप्त होता है तो इनके द्वारा भी जो है कि एक सतह का निर्माण जहां पर रहते हैं वहीं पर करते हैं। इसको इस रूप में समझिए, एक जीव है जो कि क्या कर रहा है, अपना घर बना रहा है और घर बनाते बनाते वहीं पर वो क्या हो जाता है, वहीं पर शहीद हो गया, खत्म हो गया। अब क्या हुआ, उसके बाद क्या हुआ, उसके ऊपर दूसरा जीव, उसके ऊपर तीसरा जीव, है ना, एक जीव के शरीर के ऊपर दूसरे जीव का विकास, तीसरे जीव का विकास, और ये प्रक्रिया चलती रहती है। क्योंकि अरबों की संख्या में आप खुद समझिए कि कहीं पर चावल आप गिरा देते हैं, कुछ गिरा देते हैं, आपने देखा होगा कि अगर चींटियां ज्यादा आ जाएं तो उसको ढो ले जाते हैं। तो अगर आपको लगे कि सूक्ष्म आकार के जीव इतनी बड़ी संरचना, तो पहली बात तो इतनी बड़ी जो संरचना बनी है एक दो सालों में नहीं बनी है, इनको बनने में लाखों वर्ष लगा और बनाने वाले की संख्या अरबों में होती है सीमित स्थान पर ना। मूंगे के समूह का जो वैज्ञानिक नाम है उसको पॉलिप बोलते हैं। तो पॉलिप आ, क्या हुआ, पॉलिप अर्थात उसका जो खोल है, खोल है वह मूंगे के समूह के द्वारा बनाया गया आवरण है। पॉलिप के मरने के बाद कठोर सतह का निर्माण होता है, जिसके ऊपर नए पॉलिप अर्थात कोरल, नए पॉलिप अर्थात कोरल का विकास होता है। ठीक है, तो पॉलिप अर्थात कोरल का विकास क्या होता है, एक जीव मरा उसके ऊपर दूसरे जीव का विकास हुआ, इस तरह से प्रक्रिया चलती चली जाती है। जैसे दीमक ने एक आवरण बनाया, अब उस दीमक की मृत्यु हो गई, फिर उस वहां पर और अन्य दीमक का तो विकास होता ही है, और धीरे धीरे वह जो दीमक के द्वारा बनाया गया आवरण है वो बढ़ता चला जाता है। मरने व जन्म लेने की प्रक्रिया के चलते रहने के फलस्वरूप एक कठोर है ना कोरल रीफ अर्थात रीफ का मतलब है सतह, संरचना, दीवार, है ना, तो कठोर एक सतह का निर्माण आपको देखने को मिलेगा। प्रवाल कठोर संरचना वाले चूना प्रधान ये जीव हैं और इन्हें सील सिलेंट्रेटा पॉलिप भी बोला जाता है। तो आप पूछ, ये अगर आपसे पूछ लिया जाए कि सिलेंट्रेटा पॉलिप क्या है तो समझ जाइएगा कोरल की बात हो रही है। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया, इनका सहजाय सहजीवी संबंध, सहजीवी संबंध का मतलब है कि एक्स और वाई है ना दोनों साथ साथ रहते हैं, यह इसके विकास में सहायक होता है, यह इसके विकास में सहायक होता है। जैसे आपने एक सुना होगा परजीवी, दूसरे जीवों पर विकास करने, उनकी बात नहीं कह, सहजीवी अर्थात यह अपना विकास करता है, यह अपना विकास करते हैं, साथ में रहते हैं। तो जैसा कि हमने बताया इसका सहजीवी संबंध होता है एक रंगीन कलर के शैवाल से। ये जो भी आप देख पा रहे हैं ना कलर, ये शैवालों का कलर है। आपने देखा होगा काई देखा है, काई जैसे आपके घर में जो नाली होगी उससे पानी निकलते निकलते काई लग जाता है, वो क्या शैवाली है। तो वैसे ही यहाँ पर जब आप समुद्री क्षेत्र में जाएंगे तो रंगीन कलर के जो शैवाल मिलते हैं उन्हीं में से एक शैवाल का नाम है जुक्सन थैलाई। अच्छा, हिंदी में इसको जुक्सन थैलाई भी बोलते हैं, जू जैंथिली भी लिखा जाता है। तो जुक्सन थैलाई कैसे लिख सकते हैं आप इसको? एक ऐसे लिख सकते हैं, जुक्सन थैलाई, ठीक, ऐसे भी लिख सकते हैं और इस तरह से भी लिख सकते हैं, जैसे भी आपको लिखना हो लिख लीजिए। तो इनके साथ ये सहसंबंध स्थापित करते हैं। अब ये जो, आ, जो प्रवाल हम देख रहे हैं, इनका विकास क्या विश्व के सभी क्षेत्रों में हो सकता है? तो आप कह सकते हैं हाँ सर हो सकता है। दीमक क्या हर जगह लगती है क्या? क्या दीमक, आ, का जो विकास होता है वो हर जगह होता है क्या? एक बार, ठीक है, क्या दीमक का विकास हर जगह पर हो सकता है क्या? आप देखेंगे दीमक वहां पर लगता है जहां पर नमी बनी रहे, है ना, जहां पर सड़ने गलने की प्रक्रिया तीव्र गति से हो सके। आप, अ, ठंडे क्षेत्र, <coughs> बहुत ठंडा सतह, कोई बर्फ वाला सतह है तो वहां पर दीमक आपको आसानी से नहीं मिलेगा। तो जैसे दीमक के विकास के लिए एक आइडियल कंडीशन है, या फिर वनस्पति, कोई भी वनस्पति हो, क्या कोई भी वनस्पति किसी भी क्लाइमेट में सर्वाइव कर पाएगी क्या? नहीं। क्या कोई फसल सभी क्लाइमेट में सर्वाइव कर पाएगा क्या? नहीं। एक सेकंड दीजिए, थोड़ा सा गर्म पानी पी लें। ठीक इसी तरह से ये जो जीव है, तो कोरल का जो विकास होता है ये कहां पर होता है? 30 डिग्री नॉर्थ से लेकर 30 डिग्री साउथ के बीच। इसको अच्छा, जब भी आपको कोई ऐसी चीज मिले ना जिसका संबंध, जिसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है आप मैप पर दिखा सकते हो, तो इसके लिए मैप जरूर यूज किया कीजिए। जैसे मान लेते हैं, ठीक है, हाँ, ये हमने पृथ्वी बना लिया। अब इसका जो विकास है वो कहां तक? 30 डिग्री नॉर्थ से लेकर 30 डिग्री साउथ के बीच। तो यह जो क्षेत्र है यह प्रवालों के विकास के लिए आइडियल कंडीशन है। तो आप क्या बता देंगे? 30 डिग्री नॉर्थ एंड 30 डिग्री, ठीक, के बीच में इसका विकास होता है। अब देखिए 30 डिग्री नॉर्थ और 30 डिग्री साउथ जब हमसे किसी ने बोल दिया, पूरी ज्योग्राफी को यहां पर आपको यूज कर लेना चाहिए। मतलब अगर मुझसे कोई कह दे कि किसी जीव का विकास 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के बीच में होता है, अब मुझे वो कुछ भी ना बताए तो भी मैं बहुत सी चीजें डेराइव कर सकता हूं। कैसे? मुझे ये पता है कि इस क्षेत्र में टेम्परेचर क्या होता है, ज्यादा होता है, होता है कि नहीं? अच्छा, अब टेम्परेचर ज्यादा होने का मतलब है कि यहाँ का जो सागरी जल है वो क्या है, अपेक्षाकृत अन्य क्षेत्रों के जल की तुलना में क्या है, गर्म है। अच्छा, यहीं पर हमने देखा था कि Salinity भी क्या मिलेगी, ज्यादा मिलेगी।
तो टेम्परेचर क्या होगा, हाई होगा। Salinity क्या होगी, मतलब यहाँ पर अच्छी खासी मात्रा में देखने को मिलेगी। तो यह जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इस लिखा हुआ है कि 30 डिग्री नॉर्थ से लेकर 30 डिग्री साउथ के बीच खासकर उष्णकटिबंधीय सागरीय क्षेत्रों में इसका विकास होता है। लेकिन यहाँ पर एक चीज और है, इसका जो विकास होता है यह एक जीव है जो अपना आवरण बना रहा है, ठीक है, एक अपना आवरण बना रहा है। एक बात बताइए, कोई भी जो जीव है वह अपने आवरण का विकास क्या सागर में अधिक गहराई में करेगा? क्या कोई सागर में गहराई में जाकर अपना घर बना पाएगा? नहीं बना पाएगा ना, उसको क्या चाहिए होगा, कम गहरा भाग। तो सामान्यतः अगर आप देखें तो 100 से लेकर डेढ़ सौ से लेकर डेढ़ सौ मीटर की गहराई वाला जो उथला समुद्री क्षेत्र है, उथला समुद्री क्षेत्र। अब ध्यान दीजिएगा, क्या मैंने आपको जब यह गहराई बताया तो तुरंत आपको, अभी कुछ दिन पहले मैंने एक टॉपिक बताया था, वह आपके दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए। मैंने आपको बोला था एक शब्द महाद्वीपीय, महाद्वीपीय मग्न तट, याद आया क्या? ठीक है, मैंने कहा था कि समुद्र में जब हम, जैसे मान लेते हैं हम समुद्र के किनारे गए और हमने कहा कि हम अंदर की ओर जाएंगे, तो अंदर की ओर जब जाएंगे तो क्या हम पहला, जैसे समुद्र के जल में पहला कदम रखेंगे, क्या हम बिल्कुल अचानक नीचे चले जाएंगे? क्या नहीं जाएंगे ना, धीरे धीरे गहराई, जैसे नदी में जाते हैं धीरे धीरे गहराई में जाते हैं। तो मैंने आपसे कहा था कि भैया कि आप जब समुद्र की ओर जाओगे तो जो समुद्र का भाग सबसे पहले मिलता है जो कि स्थल से लगा हुआ है, उसको बोलते हैं महाद्वीपीय मग्न तट। तो महाद्वीपीय मग्न तट क्या होता है, वह भाग होता है जहां पर सागर की गहराई क्या है, कम है, अर्थात महाद्वीप का ही भाग है डूब चुका है। अब ध्यान दीजिए, जिन लोगों ने महाद्वीप यह Oceanology की क्लास कर ली होगी तो महाद्वीपीय मग्न तट जैसे ही मैंने उनको बोला सभी पूरी पिक्चर क्लियर। जिन्होंने नहीं की वो बस ये समझे कि महाद्वीप का जो भाग सागर से डूबा हुआ है, चूंकि वह उसकी गहराई कम है, एक जो अंदर वाला सागर है उसकी तुलना में गहराई इसकी कम है, तो यहां पर प्रवालों का विकास होता है। इनका जो विकास जहां पर होता है वहां पर जो Salinity है वह 23 से लेकर 30 तक होती है, और कई जगहों पर आप देखेंगे 30 से लेकर 32 है ना ग्राम प्रति हजार ग्राम Salinity भी आपको देखने को मिलती है। अब Salinity क्या होती है, नमक की मात्रा। तो ये जो जीव हैं इनका विकास स्वच्छ जल के क्षेत्रों में नहीं हो पाता, ठीक है। इसका मतलब है कि इनका जो विकास है वह स्वच्छ जल के, स्वच्छ जल के क्षेत्र में, क्षेत्र में नहीं होगा। ठीक, अब मैंने आपको यह भी बताया था कि Salinity कहां पर कम और ज्यादा होती। मैंने कहा था कि जहां पर नदियां आकर अपना जल गिराती हैं तो वह क्या करती हैं, स्वच्छ जल लेकर आती हैं। वो क्या लेकर आती हैं, फ्रेश वाटर लेकर आती हैं। अब फ्रेश वाटर जहां पर नदियां लेकर आएंगी वहां पर Salinity क्या हो जाएगी, नमक का मात्रा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो क्या वहां पर प्रवाल का विकास होगा? तो वहां पर प्रवाल का विकास नहीं होगा। देख रहे हो सभी चीजें कैसे जुड़ रही हैं। मैंने इसीलिए कहा था कि ज्योग्राफी कोई एक ऐसा टॉपिक नहीं है, मतलब आप इसमें कुछ आप ऐसा नहीं कह सकते ये वाला टॉपिक कंप्लीट हो गया। हर चीज जुड़ती है और अगर आप जोड़ोगे तो समझोगे, नहीं जोड़ोगे आपकी <clears throat> मतलब मुझसे बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर हमने पूरी ज्योग्राफी पढ़ ली, आप कहीं से भी पूछ लो। तो मैं क्या, मेरा जो आ, मैं जो नॉलेज चेक करना चाहता हूँ वो फैक्चुअल बेसिस पर नहीं, या आपको कितना याद है वो मेरे लिए मैटर नहीं करता। मेरे लिए मैटर ये करता है कि मैं आपसे कहूँगा कि अच्छा आपने क्या पढ़ा, तो आप कहेंगे Oceanology. मैं कहूँगा आप Oceanology के इस चैप्टर को इस चैप्टर से इंटरलिंक करके दिखा दीजिए। अगर आप इंटरलिंक कर पा रहे हैं तो मैं आपको दावे के साथ कहता हूं आपको कोई नहीं फेल कर पाएगा। और आपको भले ही एक एक लाइन एक एक शब्द याद है, लेकिन इंटरलिंक नहीं कर पा रहे हो तो आपको कोई पास भी नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि एग्जामिनर को जो आपका आपका मुख्य परीक्षा जो होगी उसमें जो शब्द चाहिए, उसमें जो फ्लो चाहिए, उसमें जो डायमेंशन चाहिए, उसके लिए जरूरी है कि आप हर टॉपिक को दूसरे टॉपिक से इंटरलिंक करें। इंटरलिंक कर ले गए, एग्जामिनर को प्रभावित कर ले जाएंगे। इंटरलिंक नहीं कर पाए, लाख मेहनत कर लीजिए, दस नहीं पचास, है ना। मेरे पास बहुत से ऐसे एजुकेटर का रिज्यूम है जो कहते हैं कि सर मैं बीस बीस इंटरव्यू दे चुका हूँ, है ना, मतलब IAS और स्टेट PCS का मिला के। जब मैं उनकी मार्कशीट देखता हूँ मेंस वाला तो मुझे पता चल जाता है कि गुरुजी के साथ एक ही दिक्कत हुई होगी, ये इंटरलिंक चीज़ों को नहीं कर पाए। इसलिए आप भी कीजिए, ये चीज़ें देखिए सब जोड़ रही है। Salinity पूरा आपको जैसे मैंने Salinity बताया तुरंत आपके दिमाग में छप जाना चाहिए Salinity कम कहाँ ज्यादा होती है। टेम्परेचर, इनका जो विकास होता है वो कहां पर होना चाहिए, जहां पर टेम्परेचर 20 से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस हो। इसका मतलब हम किस क्षेत्र की बात कर रहे हैं, उष्णकटिबंधीय सागर। और मैंने आपको बताया था कि महासागर का औसत Salinity कितनी होती है, उसी से आपको तुरंत इसको कोरिलेट कर देना चाहिए। क्लियर? यहां तक क्लियर?
अच्छा, अब ये जो क्षेत्र, इनका विकास इन क्षेत्रों में होगा। जैसा कि हमने कहा कि यहाँ पर जीव ज्यादा है, वनस्पति के रूप में आपको शैवालों की संख्या खूब मिलेगी बड़ी विशाल मात्रा में, और जहां पर वनस्पतियां हैं उस पर निर्भर जो जीव हैं, स्वाभाविक है बड़े-बड़े जो हाथी वगैरह जीव होते हैं वो स्थल में ही मिलेंगे, उनको ज्यादा जिस तरह के वनस्पति चाहिए वो जंगल में मिलती है। घास वाले जीवों का विकास घास वाले क्षेत्र में, लेकिन शैवालों पर विकसित हो सकने वाले जीवों की संख्या ज्यादा होती, सूक्ष्म आकार के होते हैं। जैसे मान लो एक आप स्थलीय क्षेत्र, स्थलीय क्षेत्र में खूब घना जंगल है, तो यहां पर आपको पता चला कि एक लाख जो है कि पेड़ पौधे हैं, पेड़ और पौधों को मिलाकर संख्या है। अब इस पर निर्भर जो जीव हैं उनकी संख्या मान लो तीस हजार है। शाकाहारी जीव, शाकाहारी जीव पर निर्भर जो दूसरे जीव हैं उनकी संख्या मान लो दस हजार है, ये जीव। लेकिन यह क्या है, बड़े बड़े जीव हैं, बड़े बड़े पेड़ पौधे हैं, तो आपके यहाँ की जैव विविधता। लेकिन अगर इतना ही बड़ा आप जो है प्रवाल क्षेत्र ले लीजिए तो आपको पता चलेगा यहाँ पर शैवालों की संख्या अरबों में है, तो उस पर निर्भर जो छोटे आकार के जीव हैं वो भी करोड़ों में होंगे, और उन करोड़ जीवों पर निर्भर अन्य जीवों की संख्या ज्यादा होगी। तो इससे क्या पता चला, जीव में क्या है, यहाँ पर विविधता है। तो यहाँ पर जैव विविधता क्या होती है, भारी जैव विविधता पाई जाती है, इसी के कारण इसको समुद्री वर्षा वन बोलते हैं। अब प्रश्न आएगा इसको वर्षा वन क्यों बोलते हैं? तो जो इक्वेटर वाला क्षेत्र है, विषुवत रेखीय क्षेत्र है, मैंने बताया था विषुवत रेखीय क्षेत्रों में जो वन विकसित होते हैं उसको वर्षा वन बोला जाता है, क्योंकि इक्वेटर के पास पर डे क्या होती है, दिन में वर्षा होती है, दोपहर में दो बजे से लेकर चार बजे तक प्रत्येक दिन वर्षा होती है। और जब प्रत्येक दिन वर्षा हो रही है तो वनस्पति को क्या चाहिए, विकास के लिए टेम्परेचर चाहिए ज्यादा, वर्षा ज्यादा चाहिए, तो टेम्परेचर भी ज्यादा है, वर्षा भी ज्यादा है, तो वहां पर वन, वन क्या होंगे, ज्यादा मिलेंगे। ठीक इसी तरह से ये भी उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में विकसित होते हैं और यहाँ पर जीवों की संख्या ज्यादा है, तो जो विशेषता वर्षा वन के क्षेत्रों में पाई जाती है वही क्षेत्र इस समुद्र के इस क्षेत्र में पाई जाती है, इसी के कारण इसको समुद्री वर्षा वन बोलते हैं। अर्थात इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ पर वर्षा डेली होती है, ध्यान दीजिएगा, इसका मतलब यह है कि जैसे समुद्री जो स्थलीय वर्षा वन है वहां पर जिस तरह की बायोडाइवर्सिटी मिलती है उसी तरह से रिच डाइवर्सिटी, काफी ज्यादा डाइवर्सिटी जियो में यहाँ पर देखने को मिलती है, इसी के कारण इसको समुद्री वर्षा वन बोलते हैं। यह क्षेत्र वर्षा वन के भी भांति जैव विविधता के मामले में काफी समृद्ध है और इसी चीज को UPSC ने प्रीलिम्स में पूछा है कि सर्वाधिक जैव विविधता कहां पर मिलेगी, तो अधिकांश लोगों ने क्या किया, वर्षा वन, वर्षा वन, वर्षा वन उसको करते रहे। ठीक है, वर्षा वन करते रहे। और जब आए तब जो है कि UPSC ने जब अपना आंसर की दिया तो उसने कहा कि सबसे ज्यादा जैव विविधता कहाँ पाई यहाँ। वो लोग एक चीज को नोट नहीं कर पाए, आकार। क्योंकि आप खुद समझिए, यह एक कमरा है, हम इंसान यहाँ पर बैठना चाहें तो ज्यादा से ज्यादा पचास लोग बैठ सकते हैं, और अगर मशक्कत करें तो साठ लोग, सत्तर लोग, अस्सी लोग बैठ सकते हैं। इसी में आप छोटे आकार के अगर जीव ले आओ, है ना, तो हो सकता है हजारों जीव यहाँ पर आ जाए, हजारों प्रकार के अन्य दूसरे जीव आ जाए, क्योंकि उनका आकार छोटा है। तो यहाँ पर जो जीव मिलते हैं उनका आकार छोटा है, इसी के कारण डाइवर्सिटी यहाँ पर क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। ठीक है, चलो, जैसा कि हमने कहा कि ये जो जीव हैं ये किसके साथ जुड़े हुए हैं, एक शैवाल के साथ जुड़े हुए, ठीक है, शैवाल के साथ, और उस शैवाल का नाम है जुक्सन थैलाई शैवाल। ये जो शैवाल है ये क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण करता है, और प्रकाश संश्लेषण करके प्रवाल के लिए भोजन की उपलब्धता सुनिश्चित करता है। ये देखिए, ये प्रवाल है ना, ये जो है आप देखेंगे तो शैवाल और प्रवाल का कॉम्बिनेशन। आप इस चीज को देखिए थोड़ा सा, यहाँ पर देखिए तो ये क्या था, एक चूने का क्षेत्र और उस पर शैवालों ने अपना विकास किया हुआ है, दोनों साथ साथ में रह रहे हैं। शैवाल क्या करता है, सूर्य के प्रकाश से प्रकाश संश्लेषण करता है। अब आपसे यहीं पर जो मैंने बताया इनकी ये कितने गहराई मिलते हैं, सौ मीटर तक। अब यहीं से आपसे कोई पूछ ले कि आखिर जो प्रवाल है, प्रवाल जो है, इनका विकास, इनका विकास अधिक गहराई में क्यों नहीं हो पाता, या वो आपसे पूछे सौ से लेकर डेढ़ सौ मीटर की गहराई तक ही प्रवाल का विकास क्यों हो पाता है, क्या बताएंगे आप इसका? आप कहेंगे क्योंकि भैया प्रका यह जो शैवाल है इसको क्या करना होता है, इसको करना होता है प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश संश्लेषण। और प्रकाश संश्लेषण के लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए प्रकाश की क्या है, आवश्यकता है। और प्रकाश कहां तक पहुंच पाता है, वह इसी गहराई तक पहुंच पाता है। अधिक गहराई में प्रकाश क्या होता है, पहुंच नहीं पाता, इसी के कारण शैवाल का विकास नहीं हो पाएगा। और शैवाल नहीं है तो प्रवाल रहेगा कैसे, मरने लगेगा। शैवाल और प्रवाल जब अलग होते हैं तो ये क्या होता है, ये क्षेत्र मरने लगता है, डेड हो जाता है, समाप्त होता है। जैसे कि मैंने आपको यही बताया कि इसको एवरेज जो टेम्परेचर चाहिए 20 से लेकर 25 चाहिए, लेकिन जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग को मैं शॉर्ट में लिख रहा हूं, तो ग्लोबल वार्मिंग की वजह से जो ओशन है इसका जो टेम्परेचर है ये क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। अब जब टेम्परेचर बढ़ता है तो यह जो साथ साथ में रहने वाले प्रवाल और शैवाल हैं ये एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। एक दूसरे से अलग होने का मतलब है कि शैवाल से क्या मिल हट गया, उसका आवास चला गया। जैसे अभी आप क्या कर रहे हो, कहीं पर किसी के साथ रहते हो, वो आपको अपने घर से निकाल दे, अपने घर से निकाल दे, तो आपके पास आवास समझ, अब आपके लिए दिक्कत। दूसरा, आप ही क्या कर रहे थे, उसको खिला रहे थे, जिसके घर में रह रहे थे, उसने आपको निकाल दिया तो आपको आवास नहीं मिलेगा और उसको अब क्या होगा, भोजन नहीं मिलेगा, दोनों क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। ठीक इसी तरह से वो जब ओशन का जैसे जैसे ग्लोबल वार्मिंग हो रही है, टेम्परेचर बढ़ रहा है, इस बढ़ते हुए टेम्परेचर के कारण यह दोनों एक दूसरे से जब अलग हो जाते हैं तो इसी को बोलते हैं प्रवाल का विनाश होना, प्रवाल का खत्म हो जाना, प्रवाल विरंजन होना। इन सब चीजों को हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो जैसे कि हमने कहा कि उष्णकटिबंधीय और उपोष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में यह जो प्रवाल होते हैं और शैवाल होते हैं, इनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। यह उस इकोसिस्टम को मेंटेन करते हैं। जैसे जहां पर आप प्रवाल, प्रवालों का विकास वहीं पर हो पाता है जहां पर बहुत ज्यादा प्रदूषण ना हो। तो यहाँ पर प्रवालों के विकास के लिए आवश्यक दशाएं में कहिएगा कि प्रदूषण मुक्त, प्रदूषण मुक्त जो है कि सागरीय जल, सागरीय जल। ध्यान दीजिएगा, मैं यहां पर स्वच्छ जल की बात नहीं कर रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं प्रदूषण मुक्त। इसका मतलब क्या है, ये क्षेत्र है, आप यहां पर लाकर क्या कर दो, प्लास्टिक फेंक दो, यहां पर लाकर आप कोई केमिकल गिरा दो, तो क्या हो गया, प्रदूषित हो जाएगा ना जल। और जब जल प्रदूषित हो जाएगा तो यह क्या करेगा, यहाँ का पूरा जलीय क्षेत्र डैमेज हो गया। तो जहां यह जहां पर रहते हैं वहां के पूरे सागरी भाग को बड़े अच्छे से साफ सुथरा करके रखते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि बहुत से तालाबों में जब जीव रहते हैं तो वो पानी को बड़ा साफ करके रखते हैं, लेकिन हम और आप क्या करते हैं, उसमें अपने घर का गंदे नाले का पानी डाल दिया, कुछ भी डाल दिया। हम और आप क्या करते हैं, उसको क्षति पहुंचाते हैं, और ये लोग क्या करते हैं, साफ सुथरा रखते हैं, है ना। ठीक है, यह जो है कि पच्चीस, अगर आप देखें जहां पर प्रवाल क्षेत्र होते हैं, ये 25% से अधिक मछलियों और 2 लाख से अधिक समुद्री जीवों को आश्रय देते हैं। 2 लाख, है ना, समुद्री प्रजातियों, यह शब्द ध्यान देना, समुद्री जीव नहीं प्रजाति, जैसे मानव एक प्रजाति है, ठीक है, दूसरा जो जीव है, है ना, कोई भी जीव की प्रजाति का शब्द है, संख्या नहीं, मतलब ये नहीं कि, मतलब इसको ये समझो, यह एक क्षेत्र 1 किलोमीटर का, तो यहां पर मैं कहूं कि 10 आम की प्रजातियां पाई जाती हैं, है ना, तो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि 10 पेड़ पाए जाते हैं, मैं 10 आम की प्रजातियां, आम का दशहरी हो सकता है, लंगड़ा हो सकता है, जो भी आपको लगता है, और उनकी संख्या हो सकती है यहां पर हजारों में हो, हजारों में हो, 10 प्रकार की प्रजातियां, है ना, हजार, एक हजार की संख्या में हो सकती है। तो ये 2 लाख प्रजातियों को आश्रय देते हैं। ठीक है, जैसे आपने सुना होगा, कहा जाता है कि मनुष्य जो जीवन आपको मिला है, ये सब सुने हो, अध्यात्म थोड़ा बहुत पढ़ते हो, जानते हो, तो कहा जाता है कि जो मनुष्य जीवन आपको मिला है ये 84 लाख योनियों, कि भ्रमण के बाद आपको मिला है, कि पहले आपको कुछ कुछ बनाया गया होगा, कुछ बनाया गया होगा। ऐसा मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि मानना चाहिए, मैं ये कह रहा हूँ आपने इस तरह की चीजें सुनी होंगी। तो प्रजाति का मतलब क्या है, अलग अलग जीव बनकर यहाँ पर दो लाख तरह के जीव आपको देखने को मिल सकते हैं। कई छोटे छोटे समुद्री प्रणालियों प्रजातियों का भी विकास यहाँ पर होता है। और यहाँ कहा जाता है कि समुद्री क्षेत्र का नर्सरी है। नर्सरी आप जानते हो, जैसे आप अगर शहर में जाएंगे तो वहाँ पर पेड़ पौधों के लिए एक दुकान होती है, उसको नर्सरी बोलते हैं। वहाँ पर आप जाइए, कई तरह के पेड़ होंगे जो आपको पसंद आता है खरीद कर ले आइए, है ना। जैसे हम लोगों को गमला, यहाँ पर गमले लगाए हम लोगों ने, तो हमें लगा कि पेड़ चाहिए, तो हम नर्सरी में गए, हमें जो पेड़ अच्छा लगा लेकर चले आए। तो यह समुद्र का नर्सरी है जहाँ पर आपको कई तरह के वनस्पतियां और जीव मिलेंगे। ये क्या करते हैं, कोस्टल एरिया को प्रोटेक्ट करते हैं। आप, मैंने आपको बताया कि ये मजबूत संरचना का निर्माण करते हैं। और कहाँ पर होगा, महाद्वीपीय मग्न तट। तो महा समुद्र के में गहराई से जब क्या होगा, कोस्टल एरिया की ओर, कोस्टल एरिया की ओर जब ये चीजें समुद्री जल तीव्र गति से आगे बढ़ेगा तो सबसे पहले क्या करेगा, इससे टकराएगा। और ये क्या करता है, अवरोध उत्पन्न करता है। जैसे इधर से कोई चीज आए, यहां पर दीवार है, तो सबसे पहले इस पर अवरोध करेगा ना, इसके बाद बगल वाली क्लास में जाएगा। ठीक इसी तरह से ये भी क्या करते हैं, कोस्टल एरिया को प्रोटेक्ट करते हैं। यह औषधि, भोजन, पर्यटन के माध्यम से अर्थव्यवस्था को गति भी देते हैं। तो यहाँ पर आप जाओगे तो आप देखेंगे तो बहुत से देश, जैसे आप लोग पुर्तगाल और स्पेन जानते हैं, पुर्तगाल और स्पेन देश देखे हैं, सुने, पुर्तगाल और स्पेन, पुर्तगाल और स्पेन का नाम सुने हैं? वहां पर जाएंगे ना तो आपको पता चलेगा पुर्तगाल और स्पेन का जो क्षेत्र है वहां पर खूब जीवन, तो लोग देखने जाते हैं। मतलब वो आपकी ट्रेनिंग होगी, फिर आपको अंदर गहराई में जाएंगे और ये जीव देख कर आए, बड़ा अद्भुत होता है। इनसे औषधि भी प्राप्त होती है। जैसे आप सब लोग ब्लीचिंग पाउडर यूज किए हैं, ब्लीचिंग पाउडर चेहरे पर वो लगाते हैं ना, आ, शादी वगैरह जब जब होता है आप में से, चाहे महिला हो या पुरुष, तो आपने देखा होगा आपसे कहा जाता है कि भैया शादी होने वाली है आपकी, है ना, या फिर आपको कोई देखने आना होता है या आप किसी को देखने जाते हो, तो दोनों लोग एक कॉमन काम कर रहे होते हैं। दोनों लोग एक कॉमन काम, पता है क्या कर रहे होते हैं, वह फेशियल और ब्लीचिंग कराते हैं। तो ब्लीच क्या होता है, एक पाउडर टाइप का होता है, घोल होता है वाइट कलर का, उसको शायद आपके चेहरे पर लगाया जाता है, और जब चेहरे पर लगाया जाता है तो कहा जाता है इससे रौनक आएगी। सुने ना, ब्लीचिंग पाउडर सुने हो? तो ये जो ब्लीचिंग पाउडर बनता है वो कहां से बनता है, इसी इसी परवाल से आता है। यही परवाल का बनाया हुआ जो पत्थर वाला भाग है उसको आप तोड़ कर लाते हो, उसको पाउडर बनाते हो, चेहरे पर लगाते हो, चेहरे पर ताजगी। तो जो आप चेहरे पर ताजगी लाने का प्रयास कर रहे हो, वह किसी का घर उजाड़ कर आप कर रहे हो, समझ रहे हो। इसलिए ये ज्यादा गोरा और काला स्मार्ट दिखने में नहीं, यहां से बनिए, समझ रहे। तो जब आपसे कोई कहे कि आज हमने ब्लीच करवाया, कहना तुमने आज पता नहीं कितने हजार परवालों का घर तुमने समाप्त किया, है ना, उसको समझ में नहीं आएगा कि क्या बोल रहा है। कह रहे अरे मैंने ब्लीच करवाया तो तुमने जीव का कहा, किसका मैंने घर उजाड़ा। फिर तुम नहीं समझोगे, अपना घर बसाने के लिए तुमने कितने लोगों का घर उजाड़ दिया। अब दो चार दिन टेंशन में रहेगा, है ना, है ना। इसलिए ज्यादा ना ये लीपा पोती मत किया करो चेहरे पे, है ना, ज्यादा लीपा पोती मत किया करिए। आप जो भी कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स लेते हैं ना, तो कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में क्या होता है, वो किसी जीव का अंश होता है, किसी वनस्पति का अंश होता है, तो बहुत सी चीजें यहीं से आपको मिलती हैं। इसके विषय में, है ना, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि जो उष्णकटिबंधीय प्रवाल भित्तियां होती हैं यह हमारे तटों को सुरक्षा प्रयास कर, प्रदान करती हैं, पर्यटन और खाद्य पदार्थ देती हैं और 30 अरब, है ना, अमेरिकी डॉलर से अधिक मूल्य की वैश्विक वस्तुओं का और सेवाओं का उत्पादन करती है। तो इसका जो आर्थिक मूल्य है वो किससे जुड़ा हुआ है, आपके फेशियल प्रोडक्ट से जुड़ा हुआ है। तो जो आप लीपा पोती करने जाओगे तो समझ जाना कि आपकी लीपा पोती क्या कर रही है, किसी देश की अर्थव्यवस्था, किसी कंपनी की अर्थव्यवस्था को आगे बढ़ा है। इसका प्रयोग सौंदर्य प्रसाधन, दवाइयों के रूप में, है ना, किया जाता है। विभिन्न वाणिज्यिक क्षेत्र के लिए समुद्री उत्पादों का, चूंकि यहाँ पर क्या है, जीव अन्य है, तो अन्य जैसे कोई मछली पकड़ ले, कोई दूसरा जीव पकड़ ले, तो यहाँ पर फिशिंग से लेकर अन्य क्षेत्रों का विकास भी आपको देखने को मिलेगा। ये समुद्री जहाजों के लिए, है ना, मार्गदर्शक का भी कार्य करते हैं। मार्गदर्शक का मतलब है कि जैसे समुद्र है, अब इस समुद्र खुला समुद्र में जा रहा, अब इसको किस डायरेक्शन बढ़ना चाहिए, तो कई बार ये प्रवाल भित्तियों की संरचना से देखकर अपना रास्ता तय करते हैं कि भैया प्रवाल भित्ति मिल गई, इसका मतलब है कि अब हम कम गहरे सागर में प्रवेश कर रहे हैं, क्योंकि प्रवाल भित्ति कहाँ पर मिलती है, तटों पर मिलती है। ठीक है, ये चूना पत्थर जैसे खनिज का भंडार भी है, तटों की सुरक्षा देते हैं, सुनामी और समुद्री लहरों से ये क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। इसी प्रकार का आपने एक अगर इस क्षेत्र को और इमेजिन करना हो ये कैसा होता है, कितना विशाल होता है, तो आपको ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ देखना चाहिए।
ये ग्रेट बैरियर रीफ क्या है, समुद्र के किनारे ऐसे दीवार के रूप में खड़ा है, है ना। तो जैसे कि हमने कहा कि ग्रेट बैरियर रीफ समुद्र के समानांतर, जैसे मान लो यह समुद्र है और यहाँ पर दीवार के रूप में खड़ा हो गया है, तो यहाँ पर जाने वाले जहाजों को क्या करना होता है, अपना रास्ता बदल कर जाना होता है। और अगर वो रास्ता नहीं बदल पाते तो जाकर उससे टकरा जाते हैं, और टकरा जाते हैं तो क्या हो जाती है, दुर्घटना हो जाती है। तो यह जहाजों को रास्ता भी दिखाता है और परिवहन में बाधा भी उत्पन्न करता है। लेकिन जितना आप परिवहन में इससे बाधा उत्पन्न होता हुआ देखेंगे उससे ज्यादा यह लाभ आपको देता है। ठीक है, ओके। जैसे क्या है ना, कोरल रीफ या प्रवाल भित्तियां समूह में स्थित, समूह में बनाई गई चट्टानें हैं, जिसको हमने सुना। प्रवाल क्या करते हैं, कोरल द्वारा छोड़े गए कैल्शियम कार्बोनेट से निर्मित होते हैं। तो हमने कहा कि जो प्रवाल भित्तियां आपको दिख रही हैं ये किसकी वजह से, चूने की वजह से, कैल्शियम कार्बोनेट। विशेषकर उष्णकटिबंधीय सागरीय क्षेत्रों में ही इनका विकास आपको देखने को मिलेगा। विश्व का कुल प्रवाल का लगभग तीस प्रतिशत हिस्सा, अब इसका थोड़ा सा डिस्ट्रीब्यूशन आप देख लीजिए कि प्रवाल कहाँ पाए जाएंगे। तो मैंने आपको अभी कुछ देर पहले यह दिखाया कि हमारी पृथ्वी है, इक्वेटर है, ये थर्टी डिग्री नॉर्थ हो गया, ये थर्टी डिग्री साउथ हो गया, ठीक है, thirty degree north and thirty degree south, ठीक, यहाँ पाया जाता है। अब मैं क्या इसी चीज को यहाँ पर ड्रॉ कर सकता हूँ? मैं भूल चुके हैं, याद है कुछ, मैप देखते रहिएगा, प्रैक्टिस करते रहिएगा। अगर मुझे इक्वेटर खींचना हो तो कहाँ से खींचूं? यहां से इक्वेटर खींच सकता हूं कि नहीं मैं? क्या मैं यहां से इक्वेटर ऐसे खींच सकता हूं, या फिर मुझे इक्वेटर कहीं इधर से खींचना चाहिए? कहां से खींचना ठीक रहेगा? या फिर मुझे इक्वेटर थोड़ा सा और इधर से लेकर जाना चाहिए, कहां से ठीक रहेगा? तो आप कहेंगे कि सर ये तीनों ही क्या है, ये तीनों ही गलत है। अगर हमें पर, जो है कि इक्वेटर खींचना है तो इक्वेटर को हम कहां खींचेंगे, ये ऐसे, ठीक ऐसे, ये जो ब्लैक वाली लाइन, ये हमारा इक्वेटर। तो इक्वेटर थर्टी डिग्री नॉर्थ से लेकर थर्टी डिग्री साउथ। क्या जो हमारा यह क्षेत्र दिख रहा है, क्या यहाँ पर प्रवाल ज्यादा है क्या? क्या यह प्रवाल वाला क्षेत्र है? कलर देख लीजिए। तो दक्षिण पूर्व एशिया, जो दक्षिण पूर्व एशिया है, यह प्रवाल के विकास का सबसे इंपॉर्टेंट क्षेत्र है। यहां पर टोटल वर्ल्ड का लगभग तीस परसेंट प्रवाल क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा।
एक लोग लिख रहे हैं सर वीडियो साफ नहीं दिख रहा, दिखेगा, थोड़ा सा वीडियो की क्वालिटी बढ़ाइए, वीडियो की क्वालिटी बढ़ाइए। आप लोग पता क्या कर रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं 144 पर या 240 पर, कम से कम 480 पर वीडियो देखिए, एकदम साफ दिखेगा। ठीक है, ठीक। तो यहाँ पर पाई जाती है। इसके अलावा कहाँ, दक्षिणी फिलीपींस वाला जो क्षेत्र है, ये वाला जो क्षेत्र है यहाँ पर, पूर्वी इंडोनेशिया यहाँ तक, और पश्चिमी न्यू गिनी तक। न्यू गिनी कहाँ पर है, यह वाला जो क्षेत्र देख रहे हैं ना यहाँ पर, ठीक। ये प्रशांत महासागर का जो वनुआतु द्वीप है, माइक्रोनेशिया है, पापुआ न्यू गिनी वाला क्षेत्र है। ये क्षेत्र आपसे पूछे जा सकते हैं। निम्न प्रश्न क्या होगा, निम्न में से किन क्षेत्रों में प्रवाल भित्तियां नहीं मिलती हैं? तो तीन ऐसी जगह देगा जहां पे मिलती हैं, कोई एक ऐसी जगह दे देगा जहां पर नहीं मिलती, या फिर अब टफ प्रश्न बनाएगा तो प्रवाल भित्तियां पाई जाती हैं, ए बी है ना, एक में पहले ऑप्शन में एक और दो, दो और तीन, तीन और चार, इस तरह से ऑप्शन वो बना देंगे। तो भारतीय समुद्री क्षेत्र में भी अगर देखें तो प्रवाल भित्ति हमें देखने को मिलेगा, देख सकते हैं ये वाला जो क्षेत्र है ना, ये पूरा क्षेत्र यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। तो हमारे यहाँ पर लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार और मन्नार की खाड़ी वाला क्षेत्र, फारस की खाड़ी और लाल सागर में भी प्रवाल भित्तियां विकसित होती हैं, लेकिन बहुत ना के बराबर। क्यों? अच्छा देखिए, यहाँ पर प्रवाल भित्तियों का विकास होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर टेम्परेचर भी ज्यादा है और Salinity भी बहुत ज्यादा है, इसीलिए जहां पर टेम्परेचर थोड़ा सा कम, Salinity थोड़ा सा कम होता है, वहीं पर विकास हो पाता है। ये आपसे पूछा जा सकता है कि भाई एक बात बताइए, आप कह रहे हैं यहाँ पर पाया जाता है तो उसी सीध में यहाँ पर क्यों कम मिलता है या नहीं मिलता है? तो आप कहिए सर मिलता है, कम मिलता है। इसके पीछे का कारण यह है, ये बंद सागरीय क्षेत्र है, बंद सागरीय क्षेत्रों का टेम्परेचर और Salinity ज्यादा होती है। चूंकि अधिक टेम्परेचर और अधिक Salinity इसके विकास में बाधक होती है, इसी के कारण यहाँ पर प्रवाल की विविधता क्या होती है, कम होती है। बता ले जाएंगे, बता ले जाएंगे कि नहीं बताइए? ठीक है, क्लियर। अच्छा, जो हमने कहा ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट बैरियर रीफ दुनिया का सबसे बड़ी और प्रमुख अवरोधक प्रवाल भित्ति है। अवरोधक का मतलब है कि यहाँ, यहाँ पर है, यहाँ पर, तो ये क्या करेगी, यहाँ से किसी भी सागरीय जल, पानी का जहाज कुछ भी आएगा या सुनामी आएगा तो उसके लिए क्या अवरोध उत्पन्न करेगी, तो इसको अवरोधक प्रवाल भित्ति बोलते हैं। जब किसी भी देश के तट के समानांतर कोई भित्ति बन जाए जो उस समुद्र से आने वाली चीजों को, चीजों में अवरोध उत्पन्न करे तो उसको अवरोधक प्रवाल भित्ति बोलते हैं।
ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का जो क्वींसलैंड के उत्तर पूर्वी तट पर आपको ये देखने को मिलेगा। ये जो है कि ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी पूर्वी तट के समानांतर लगभग 1200 मील की लंबाई में है। मील और किलोमीटर में अंतर पता है क्या? मील और किलोमीटर में अंतर हमें पता है क्या? पता है क्या? चार बजे मैराथन होगा बच्चों, चार बजे है ना, भूगोल मैराथन। कौन सा एनसीईआरटी सबसे इंपॉर्टेंट है ना, क्लास इलेवन भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत का एनसीईआरटी है, जो एनसीईआरटी है ना उसकी क्लास होगी, क्लास इलेवन की एनसीईआरटी बहुत इंपॉर्टेंट एनसीईआरटी है, पूरी ज्योग्राफी इसमें कवर हो जाती है। तो इस एनसीईआरटी का मैराथन चार बजे होगा, ठीक है, सभी लोग आइए, ठीक है, आगे बढ़े। ये जो हमने बताया कि ऑस्ट्रेलिया के समानांतर जो है कि जो पर अवरोधक प्रवाल भित्ति मिलती है उसकी लंबाई लगभग 1200 मीटर है, लेकिन 1200 मील है, है ना, अभी कितने किलोमीटर में होगा ये आपको बताना है। इसकी जो चौड़ाई है वो 10 से लेकर 90 मील तक आपको देखने को मिलेगी और यह महाद्वीपीय तट से लगभग दस से लेकर दस डेढ़ सौ मील की दूरी पर उसके समानांतर है कुल मिलाकर। पारिस्थितिकी एवं जैव विविधता के लिए ये काफी समृद्ध क्षेत्र है। यहाँ पर प्रवालों की 400 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं। प्रजातियों का मतलब है कि जैसे चींटी होती है तो चींटी की कई प्रजातियां होती हैं, छोटी बड़ी कलर में अलग। इसी तरह से प्रवालों की 400 से अधिक प्रजातियां यहां पर आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है। यहाँ पर सैकड़ों किस्म की मछलियां और अन्य जीव भी विकास यहाँ पर आप होता हुआ देखेंगे। ग्रेट बैरियर रीफ अपने विभिन्न प्रकार के विभिन्न रंग के Coral Reefs के कारण देखने में काफी खूबसूरत है। तो जब आप वहां पर अंदर की ओर जाएंगे तो इस तरह के कुछ आपको नज़ारे देखने को मिलेंगे, बहुत खूबसूरत। आपको लगेगा एक अलग-अलग कलर के प्रवाल हैं, उन प्रवालों पर अच्छा देखिए होता क्या कि चूने का जो लेयर था ग्रेट बैरियर रीफ का वो तो वाइट है, लेकिन उस पर जिस कलर का प्रवाल होगा वो उसी कलर का नजर आएगा। नीला प्रवाल होगा तो क्या होगा, आपको नीला क्षेत्र दिखेगा। तो जैसे यहाँ पर आ रहे हैं तो आपको अलग-अलग कलर के प्रवाल देखने को मिल रहे हैं, है ना। तो वहां पर भी आपको शैवाल और प्रवाल का अलग-अलग विविधतापूर्ण क्षेत्र देखने को मिलेगा। इसको समुद्री बगीचा भी बोलते हैं। जैसे आ, कहा जाता है कि अमृत उद्यान का नाम सुने हैं? अमृत उद्यान का नाम सुने हैं? अमृत उद्यान का नाम सुने आप लोग? अमृत उद्यान, एक लोग लिख रहे हैं सर हम पूरे साल ज्योग्राफी ही पढ़ेंगे क्या हम लोग? काश तुमने बच्चे कभी पैसे देकर क्लास की होती तो ये तुम नहीं पूछते, ये नहीं पूछते, या रेगुलर क्लास इसी क्लास को ज्वाइन स्टार्टिंग से किए होते तो भी नहीं पूछते। लेकिन खैर ठीक है, तो हमने ये देखा प्रवाल और उसकी इंपॉर्टेंस को देखा, उसके महत्व को समझा। अब क्या होता है, एक घटना होती है जिसको बोलते हैं प्रवाल विरंजन या कोरल विरंजन। इसको समझने के लिए बस ये समझिए कि मैंने कहा प्रवाल और शैवाल दोनों साथ साथ हैं। प्रवाल क्या कर रहा है, शैवाल को भोजन दे रहा है, सॉरी प्रवाल क्या कर रहा है, शैवाल को आवास दे रहा है, और शैवाल क्या कर रहा है, भोजन का निर्माण कर रहा है। दोनों साथ साथ हैं। प्रवाल जो है उसका कलर तो व्हाइट है, लेकिन शैवाल का जो कलर है वो नीला भी होगा, हरा भी होगा, कई कलर का होगा। तो जिस तरह का शैवाल होगा उसी तरह का प्रवाल नजर आएगा, ठीक। लेकिन इनका जो सहसंबंध है वो टूट जाता है। किसके कारण? जब गर्मी ज्यादा बढ़ती है। जैसे आपके दिमाग में जब गर्मी ज्यादा बढ़ती है तो आपके रिश्ते खत्म हो जाते हैं, है कि नहीं? आप लड़ जाते हो, झगड़ जाते हो, रिश्ते खत्म कर लेते हो। लेकिन अगर सभी चीजें नॉर्मल रह-, रखा जाए, है ना, तो रिश्ते बने रहते हैं। यही बात यहाँ पर भी लागू होती है। होता क्या है कि जब किसी भी कारण से प्रवाल और शैवाल एक दूसरे से अपना संबंध खत्म कर लेते हैं तो क्या होता है, शैवाल जो प्रवाल है उसको भोजन नहीं मिलता। वो क्या होता है, शैवाल अब उससे अलग हो गया तो प्रवाल को भोजन नहीं मिल रहा है, तो बिना भोजन के कोई कितने दिन सर्वाइव करेगा। क्योंकि शैवाल क्या हुआ, उससे अलग हो गया, तो प्रवाल का अब जो नेचुरल कलर है वो क्या होगा, वाइट होगा। वो क्या होगा, वाइट कलर का अब खोल के रूप में सिर्फ दिखाई देगा आवरण, शैवाल अलग हो चुका है। तो इस तरह से पर-, प्रवाल और शैवाल दोनों क्या होते हैं, मरने लगते हैं। इसी को बोलते हैं कोरल विरंजन या प्रवाल विरंजन, ठीक है। अच्छा, इसकी जो इंग्लिश होती है कोरल ब्लीचिंग होती है। तो मैंने आपको अभी ब्लीचिंग पाउडर वाला एग्जाम्पल दिया था। अब क्या हुआ, आपको इस तरह के प्रवाल भित्तियां दिख रही हैं, व्हाइट कलर की, मर चुकी हैं। तो लोग क्या करते हैं, इसी को लेकर आते हैं, इसी को पीसते हैं और इसी से क्या बन जाता है, ब्लीचिंग पाउडर बन जाता है। इसी से ब्लीचिंग पाउडर मिल जाता है।
ठीक है, वास्तव में यह एक प्रक्रिया है। शैवालों का रंग हरे अथवा अन्य रंगों के सफेद होने से शुरू होता है। जलवायु परिवर्तन, उच्च तापमान, प्रदूषण जैसे कारकों से शैवाल क्या हो जाते हैं, रंगीन हो जाते हैं। रंगहीन होने का मतलब है कि जो शैवाल है वह क्या हुआ, उससे अलग हो गया, और शैवाल अलग हो गया तो प्रवाल क्या हो जाता है, मर जाता है। वो क्या होता है, मर जाता है। तो इसी को बोलते हैं प्रवाल विरंजन की होने की क्रिया। एक बात बताओ कि अभी गर्मी है क्या? अभी खूब गर्मी पड़ रही है, खूब गर्मी पड़ रही है, है ना? और अगर गर्मी और पड़े, गर्मी और पड़े तो आप क्या करोगे? और क्या करोगे? आप ठंडे जगह में जाने का प्रयास करोगे जहां पर आप सरवाइव कर सको। अच्छा, ठंडी में आप क्या करते थे, कपड़े ज्यादा पहनते थे। जैसे जैसे गर्मी का समय आया आपने क्या किए, कपड़े पहले स्वेटर जैकेट सब पहन के घूमते थे। अब आपने स्वेटर जैकेट जो भी है उसको कम कर दिया, कम कर दिया कि नहीं कर दिया? तो ठीक इसी तरह से जब सागरी जल का टेम्परेचर बढ़ता है तो अब होता क्या है, ये जो शैवाल है ये अपने आप को अलग कर लेता है, ये अलग हो जाता है। क्यों अलग होता है, उसके पीछे क्या? अच्छा एक बात बताइए, इस प्रश्न का जवाब ही आपको देना है, उसी से जुड़ा हुआ प्रश्न है। अगर प्रकाश संश्लेषण ज्यादा होगा तो उससे कौन सी गैस निकलेगी? प्रकाश संश्लेषण अगर कोई वनस्पति ज्यादा करे तो उससे कौन सी गैस निकलेगी? जी, mission I S C O two, Shikha Yadav C O two, Radhika Singh good C O two, cute girl C O two, good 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 good, very good very good. ठीक है, तो आप सब लोगों ने क्या बताया कि सी ओ टू ज्यादा निकलेगा। अब जितने लोग सी ओ टू लिख दिए हैं या लिखना चाह रहे हैं वो चुल्लू भर पानी में डूब मरे। अच्छी चीज है, इससे क्या होगा, आपकी आत्मा किसी अच्छे स्थान पर पहुंचेगी। प्रकाश संश्लेषण होगा कोई तो सी ओ टू ज्यादा रिलीज होगा कि सी ओ टू का एब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा?
CO2 का वो प्रयोग ज्यादा करते हैं, निकालते क्या है? ऑक्सीजन। मैंने ये पूछा था किस गैस का उत्सर्जन होगा, तो होता क्या है अब समझना। जैसे अब जो शैवाल था उसका एक नॉर्मल कंडीशन में वो क्या कर रहा था, प्रकाश संश्लेषण कर रहा था, लेकिन जब गर्मी ज्यादा पड़ती तो वो प्रकाश संश्लेषण की दर को बढ़ा देता है, प्रकाश संश्लेषण की दर को बढ़ा देता है। अब जब प्रकाश संश्लेषण की दर बढ़ गई तो ऑक्सीजन का क्या हुआ, उत्सर्जन ज्यादा। और ऑक्सीजन क्या करता है समझना, ऑक्सीजन क्या करता है कि प्रवाल और शैवालों के बीच में एक गैस के रूप में इनके आवरण को फुला देता है। अब आप बताओ जो चूना वाला क्षेत्र है उसमें ऑक्सीजन, जैसे दीवार पर आप क्या करते हो, दिवाली का समय आया, आपने उसको बढ़िया से कलर किया है ना, उस पर चूना लगाया, उसमें बीच में ऑक्सीजन प्रवेश करने लगे वायु का, वो क्या होगा, पपड़ी के रूप में छोड़ा देगा। ठीक इसी तरह से जब जुक्सन थैलाई शैवाल अधिक गर्मी के कारण प्रकाश संश्लेषण के दर को बढ़ा देता है तो इसमें ऑक्सीजन प्रवेश कर जाता है और यह ऑक्सीजन क्या करता है, दोनों के अलगाव का कारण बनता है। और ये ऑक्सीजन क्यों उत्सर्जन ज्यादा हुआ, क्योंकि क्या हुआ यहां पर दिक्कत क्या हुई कि इस टेम्परेचर बढ़ने के कारण, अब जब गर्मी बढ़ेगी तो प्रवाल क्या करेगा, प्रकाश संश्लेषण, वह पौधा जो है ना वो क्या करता है, सभी चीजें प्रकृति के अनुसार करता है। टेम्परेचर बढ़ गया तो प्रकाश संश्लेषण करेगा ही ज्यादा, और प्रकाश संश्लेषण करेगा तो ऑक्सीजन ज्यादा आएगा ही, उसके हाथ में नहीं है कि वो रोक सके। तो जब ओशन का टेम्परेचर बढ़ता है तो प्रकाश संश्लेषण के कारण ऑक्सीजन रिलीज होता है, और ऑक्सीजन क्या करता है, प्रवाल की संरचना को फुला देता है, और इस तरह से प्रवाल और शैवाल अलग हो गए। अब दोनों क्या होते हैं, मरने लगते हैं। और जब मर गया, जो प्रवाल से शैवाल अलग हट गया, हट गया तो प्रवाल का जो कलर था चूने वाला था, व्हाइट कलर का दिखेगा, इसी को बोलते हैं प्रवाल विरंजन। ठीक है, यही सब चीजें यहां पर लिखा हुआ है। तो आप समझ गए प्रवाल विरंजन या कोरल विरंजन समझ गए, यही चीज यहां पर लिखा था। यह चीज जब लिखा था इसको मैं टेक्स्ट से समझाता नहीं समझ पाते। ठीक है, अब देखिए तो ये जो प्रवाल विरंजन है ये होता रहा है। अगर हम देखें तो 19, ओके देख रहे हो क्या हो रहा है, पता नहीं क्या हो गया था, चलो कोई बात नहीं। हम्म, तो अगर हम देखें तो 1970 के दशक से आप देखेंगे तो हमारा जो ओशन है, जो सागर है, उसका तापमान तेजी से बढ़ा है। और सागर का तापमान तेजी से बढ़ने के कारण, सागर का जो टेम्परेचर है तेजी से बढ़ने के कारण प्रवाल विरंजन की घटनाएं खूब हुई हैं। और इस समय तक अगर देखा जाए तो लगभग दो तिहाई जो प्रवाल क्षेत्र हैं वो प्रभावित हो चुके हैं। कुछ जगहों पर तो प्रवाल का विनाश तक हो चुका है।
ठीक है, तो इसको रोकने के क्या उपाय है? तापमान में वृद्धि को पूरे औद्योगिक काल से दो डिग्री सेंटीग्रेड सीमित किया जाए। अर्थात अब देखो इसमें क्या होगा, इस कंडीशन में आप देख रहे हो, आप गए, आपने बोतल लिया, कुछ भी लिया, आपने फेंक दिया, प्रदूषण फैला दिया, सागर का टेम्परेचर बढ़ा दिया, तो इससे क्या होगा, ये सभी चीजें प्रवाल के विनाश का कारण बनेंगे। मुख्य जो वजह है वो ग्लोबल वार्मिंग है, अर्थात वैश्विक तापन है। टेम्परेचर बढ़ रहा है, सागर गर्म हो रहा है, सागर गर्म होगा, जितना ही गर्म होगा उतना ही ज्यादा प्रकाश संश्लेषण और उसका जो परिणाम होगा प्रवाल विरंजन के रूप में होगा। तो अगर हमें प्रवाल विरंजन को रोकना है तो हमें क्या करना होगा, टेम्परेचर को कम करना होगा। लेकिन क्या हम टेम्परेचर को कम कर पा रहे हैं? नहीं, टेम्परेचर डे बाय डे बढ़ता चला जा रहा है। जैसे स्थल पर गर्मी बढ़ता चला जा रहा है, ऐसी सागरी जल का तापमान डे बाय डे बढ़ता चला जा रहा है और उसी के कारण प्रवाल का विनाश होता जा रहा है। तो अगर हमें पृथ्वी को बचाना है तो सिर्फ हमें स्थल की बात नहीं करनी होगी, समुद्र के टेम्परेचर का भी बात करना होगा, क्योंकि समुद्र के बढ़ते तापमान की वजह से वहां पर प्रवाल विनाश हो रहा है। और अगर प्रवाल विनाश हुआ तो जो समुद्र आज आपको स्वच्छ समुद्र दिखता है, हालांकि स्वच्छ रहा नहीं है, लेकिन फिर भी ये जो स-, आ, समुद्र के सफाई करता है ये क्या हो जाएंगे, समाप्त हो जाएंगे। और अगर ये समाप्त हो गए तो मानवीय सभ्यता अपने आप समाप्त हो जाएगी। ठीक है, हम कीटनाशकों, रासायनिक उर्वरकों का जो प्रयोग अधिक कर रहे हैं इसको रोकना होगा, क्योंकि जो चीज भी हम स्थल पर डालते हैं वह जल के माध्यम से समुद्र में पहुंच जाता है। जैसे आप कहेंगे कि सर हम कैसे करते हैं, तो भैया आपके पास आप खेती करते हो, उसमें कीटनाशक और रसायन डालते हो, तो वर्षा हुआ या किसी भी तरह से मिट्टी का जो मिट्टी से होकर जो भी जल जिस तरह से किसी नाले नदी से होते हुए बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और इसी तरह से हर जगह से जा रहा है। जैसे अभी वर्षा हो रही है तो आखिर जो मिट्टी में जो चीजें आपने डाली होंगी वो जल के साथ घुलकर वो क्या होगा, समुद्र में पहुंचेगा। और इस तरह क्या हो रहा है, समुद्र की जो जलीय प्रकृति है उस पर निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है और उसका निगेटिव इंपैक्ट हम कोरल विरंजन में देख सकते हैं। पर्यटन और मत्स्य इतना ज्यादा हो चुका है कि व्यक्ति अब जो है कि इनके घरों में पहुंच स्थापित कर चुका है और इतना ज्यादा इसका, अ, दुरुपयोग हो रहा है कि यह सीमित होते चले जा रहा है। पहले यहाँ पर कोई नहीं जाता था, अब यहाँ पर आदमी जब देखो आदमी कूद जा रहा है, जब आदमी देखो कूद जा रहा है तो इससे क्या होगा, यहाँ के जीव है वो प्रभावित होंगे। और जब आप पर्यटन को विकास करोगे तो आप तटों पर क्या बनते हैं, लोगों के रहने खाने पीने की व्यवस्था करते हैं, आप वहाँ पर रेस्टोरेंट बनाते हैं, बहुत सी चीज़ें बनाते हैं, बोटिंग करते हैं, बहुत सी चीज़ें होती हैं, तो उन सब चीज़ों का प्रभाव इस पर पड़ रहा है। ठीक है, प्रवाल द्वीप विभिन्न हितधारकों और एनजीओ आदि के संयुक्त प्रबंधन से इसको किया जा रहा है। चलो, भारत में कोरो, कोरल संरचना को समझ लीजिए। भारत में लगभग चौबीस सौ वर्ग किलोमीटर में कोरल संरचना का आपको विस्तार देखने को मिलेगा, जैसे कि यह वाला क्षेत्र आप देख सकते हैं, ये क्षेत्र।
ये जो क्षेत्र है ये आपको कौन से प्रवाल भित्ति वाले क्षेत्र है। भारत के समुद्र तट के सहारे अंडमान निकोबार लक्षद्वीप में पाए जाते हैं, इन क्षेत्रों में पाए जाते हैं। सर्वाधिक जो कोरल क्षेत्र है वो आपको लक्षद्वीप वाले क्षेत्र में आपको देखने को मिलता है। तो ये जो लक्षद्वीप वाला क्षेत्र है, यहाँ पर जो द्वीप है उसमें से अधिकांश द्वीपों का संबंध किससे है? कोरल से है। तो यहाँ पर आपको कोरल का विकास ज्यादा दिखाई देगा। कोरल पर जो हालिया रिपोर्ट आई थी उसको समझ लीजिए। विभिन्न अध्ययनों से जालू, जलवायु परिवर्तन के कारण निकट भविष्य में कोरल विरंजन में वृद्धि होने की संभावना बताई गई है। क्योंकि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ रहा है उससे ये स्टडी की गई, देखा गया कि भैया प्रवाल, तो मालूम चला पहले ये पूरा क्षेत्र हरा भरा होता था, ये देख रहे हो पूरा हरा भरा क्षेत्र होता था, क्या हो चुका है? प्रवाल विरंजन हो चुका है, समाप्त हो चुका है। रिपोर्ट कहती है कि कोरल रीफ का निर्माण वो अच्छा है, एक लचीली प्राकृतिक प्रक्रिया है, लेकिन क्या होता है कि जब हम इनके नेचुरल प्रोसेस को रोक देते हैं, देखिए कोरल जो प्रवाल जीव है वह जीवित, वह जन्म लेगा, मरेगा, लेकिन हम क्या करते हैं जब मारने की प्रक्रिया उसकी, मरने की जो प्रक्रिया है उसकी तेज कर देते हैं, जन्म लेने की प्रक्रिया रोक देते हैं, तो ये प्रवाल विरंजन कारण बन जाता है। चूंकि ओशन का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, उसमें अशुद्धियां बढ़ती जा रही हैं, उसमें प्रदूषक तत्व बढ़ते जा रहे हैं, उसकी Salinity बढ़ती जा रही है, इसके कारण प्रवाल विरंजन तेजी से हो रहा है। रिपोर्ट बताती है कि मध्य व उत्तरी क्षेत्रों में कोरल के आवरण में वृद्धि दर्ज की गई है, वहीं दक्षिणी क्षेत्रों में कमी दर्ज की गई। तो उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में कमी देखी जा रही है और जो 30 डिग्री नॉर्थ और 30 डिग्री साउथ के पास का क्षेत्र है वहां पर वृद्धि देखी जाए। इससे पता चलता है कि प्रवाल क्या कर रहे हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर जा रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया के ग्रेट बैरियर रीफ में भी सकारात्मकता हमें देखने को मिल रही है, लेकिन जितनी सकारात्मकता हमें देखने को मिल रही है वहीं दूसरी ओर मानवीय हस्तक्षेप वहां पर बढ़ता चला जा रहा है। अध्ययन से पता चलता है कि जलवायु परिवर्तन पर कार्य करने वाली विभिन्न रिपोर्टों के अनुसार इस सदी के अंत तक जो टेम्परेचर है वो 1.5 से 2 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाएगा, जो कोरल विरंजन को क्या करेगा, बढ़ावा देगा, और इसकी वजह से जो कोरल के आवरण में क्या होगी, कमी आएगी। ठीक है, समझ पाए? तो इससे क्या पता चला, इससे पता चला कि भैया अध्ययन जो बता रहा है कि आने वाले समय में भी प्रवाल को लेकर क्या होगा, हमारे सामने कई चुनौतियां देखने को मिलेंगी। लचीली प्रक्रिया होने के कारण इसमें वृद्धि भी संभव है। अर्थात ऐसा है कि अगर हम प्रकृति को अपने हाथ में छोड़, मतलब प्रकृति को उसी रूप में छोड़ दें जिस रूप में वो बनी थी, तो कोई दिक्कत नहीं। दिक्कत कब होती है, जब हम प्राकृतिक कार्यों में हस्तक्षेप करते हैं, तो ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलती है। जैसे जिस जिस तरह के हम प्रदूषण कर रहे हैं, जिस तरह की घटनाएं घटित हो रहे हैं, जिस तरह से ओशन का टेम्परेचर बढ़ रहा है, उसके कारण कई बार प्रवाल विनाश हो चुका है। जैसे उन्नीस सौ सत्तानवे में एल नीनो की वजह से हिंद महासागर क्षेत्र का 70% से अधिक कोरल क्या हो चुका था, उसकी मृत्यु हो गई।
मृत्यु हो गई। और जब मृत्यु हुई तो इसके पीछे का पत-, कारण क्या पता चला? एल नीनो अर्थात सागरी जल का टेम्परेचर अधिक होना। चलिए, आई होप आप संक्षेप में इस टॉपिक को समझ पाए होंगे। बाकी इसको हम इन्वायरमेंट वाली क्लास में और डिस्कस करेंगे, ठीक है, क्लियर है? तो अभी एक आध घंटे बाद फिर से एक क्लास में मिलते हैं। Telegram पर एक्टिव रहिएगा, क्लास की सूचनाएं वहीं पर मिलती हैं। Telegram का लिंक Video के डिस्क्रिप्शन में है। Video के डिस्क्रिप्शन में बहुत सी चीज़ों का, अ, लिंक है, जैसे आप मुझसे Facebook पर जुड़ना चाहते हैं, हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़ना चाहते हैं, Telegram से जुड़ना चाहते हैं, तो Video के डिस्क्रिप्शन में देख लीजिए, वहीं पर Telegram होगा, वहीं पर हमारी क्लास की सूचना, पीडीएफ नोट्स आपको मिलेंगे, ठीक है। अगर आपको ये सेशन पसंद आया हो तो आप अपने इस सेशन को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ताकि जो वैल्यूएबल कंटेंट है फ्री एजुकेशन का वह उन तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। और चार बजे ध्यान रखिएगा, चार बजे जो है कि मैराथन होने वाला है, बड़ा शानदार मैराथन होगा, बहुत अच्छी क्लास होगी, ठीक है।